दोस्तों आज के वीडियो में हम freo Pay एप्लीकेशन से लिमिट को एक्टिवेट करना और उस लिमिट को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने तक का प्रोसेस आपको बताएंगे। दरअसल दोस्तों freo Pay एप्लीकेशन में आपको दो तरह की लिमिट मिलती है। आप यहाँ पर पे लेटर लिमिट भी ले सकते हो और यहाँ पर पर्सनल लोन की तरह क्रेडिट लिमिट भी ले सकते हो। पे लेटर लिमिट की बात करें तो यहाँ पर आपको दस हज़ार रुपये की लिमिट मिलती है, जिसमें आपको विदाउट इनकम प्रूफ सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर पूरे दस हज़ार रुपये की लिमिट मिलेगी, जिसे आप स्कैन एंड पे करके भी यूज़ कर सकते हो और डायरेक्ट अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हो। और पर्सनल लोन की बात करें तो वो आपको पाँच लाख रुपये तक की मिलेगी। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको freo Pay एप्लीकेशन में अकाउंट कैसे क्रिएट करना है, केवाईसी कैसे करना है, लिमिट के लिए अप्लाई कैसे करना है, लिमिट जो भी मिलेगी उसे एक्टिवेट कैसे करना है और उस लिमिट को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कैसे करना है। तो अगर आप भी freo Pay एप्लीकेशन से लोन लेना चाहते हो और आपने इस वीडियो पर क्लिक कर ही दिया है तो मैं गारंटी देता हूं कि आप नाराज होकर नहीं जाओगे। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये video pasand aaye तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरीके से न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप भी freo एप्लीकेशन से लोन लेना चाहते हो तो इस एप्लीकेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पर क्लिक करके ये वाली एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हो। इस एप्लीकेशन की रेटिंग की बात करें तो 4.0 की रेटिंग है और एक मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन की थोड़ी सी डिटेल देख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम लाइव प्रूफ लोन अप्लाई करके और उस लोन अमाउंट को हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने तक का प्रोसेस हम आपको समझाएंगे। तो यहाँ पर हम डिटेल में देखें तो इस कंपनी से आप दो तरह के लोन ले सकते हो, एक पे लेटर लिमिट भी ले सकते हो और एक क्रेडिट लिमिट भी ले सकते हो। पे लेटर लिमिट की बात करें तो यहाँ पर दस हज़ार रुपये की लिमिट आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, जिसे आप ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो। यानी कि यहाँ पर दोस्तों इसे आप स्कैन एंड पे करके भी यूज़ कर सकते हो या बिल पेमेंट वगैरह भी कर सकते हो। और यहाँ पर जो ये लिमिट प्रोवाइड की जाती है वो एक आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी कंपनी के थ्रू ही प्रोवाइड की जाती है। इसके पार्टनर की बात करें तो दो पार्टनर है, एक है लैंडेक्स और दूसरा है लिक्विलोन्स। ये दोनों कंपनी के थ्रू ही यहाँ पर लिमिट प्रोवाइड की जाती है। अब यहाँ पर दोस्तों हम पर्सनल लोन की बात करें तो उसमें आप तीन हज़ार रुपया से लेकर पाँच लाख रुपये तक की पर्सनल लोन ले सकते हो। बारह परसेंट से लेकर छत्तीस परसेंट तक इंटरेस्ट लगाया जाएगा। तीन महीने से लेकर छत्तीस महीने का टेन्योर मिलेगा और लो प्रोसेसिंग फीस रहेगी और लो लाइन सेटअप फीस रहेगी। इसका एग्जाम्पल वगैरह यहाँ पर बताया हुआ है और नीचे इसका भी एनबीएफसी बताया हुआ है। इनके साथ टोटल चार एनबीएफसी जुड़ी हुई है जो कि यहाँ पर लिमिट प्रोवाइड करती है। और नीचे इसका कॉन्टैक्ट सपोर्ट भी मिल जाएगा। अगर इस एप्लीकेशन में आपको कोई भी क्वेरी आए तो यहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो चलो दोस्तों अब हम यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर हमें लिमिट कैसे मिलेगी, उस लिमिट को अप्लाई कैसे करना है, एक्टिवेट कैसे करना है और उसे बैंक में ट्रांसफर कैसे करना है, उसका कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहले इस एप्लीकेशन का इंटरफेस बताया गया है।
कि यहाँ पर आपको दस हज़ार रुपये की लिमिट मिलेगी, उसे आप क्यू आर कोड स्कैन करके यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पर दोस्तों हमें नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो अभी लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा गेट स्टार्ट का, तो सिंपल उस पर क्लिक करना है। उसके बाद इस वाले पेज में यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ऑटो में ही यहाँ पर एक कंपनी ले लेगा और हमारा मोबाइल नंबर ऑटो में ही वेरीफाई हो जाएगा। मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के बाद यहाँ पर हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमें एक ईमेल आईडी देनी होगी। तो ईमेल आईडी देने के लिए यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे। हम डायरेक्ट गूगल से भी हमारा ईमेल आईडी वेरीफाई करवा सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर हम मैन्युअली भी अपना ईमेल आईडी एंटर कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर वेरीफाई यूजिंग गूगल पर क्लिक करेंगे तो हमें रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा हमारे ईमेल आईडी वाले सेक्शन में। इनमें से हमें एक ईमेल आईडी सिलेक्ट कर लेनी है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर परमिशन पूछेगा तो यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो हमारा ईमेल आईडी यहाँ पर सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमें कंटिन्यू पर क्लिक करना है तो हमसे यहाँ पर कुछ परमिशन पूछी जाएगी, तो यहाँ पर कंटिन्यू टू परमिशन पर क्लिक करके सारी परमिशन को हमें अलाउ कर देना है। उसके बाद हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमें साइन अप करना होगा। तो उसके लिए यहाँ पर कुछ डिटेल हमसे पूछेगा जिसमें हमारे यहाँ पर फुल नेम एंटर करना है, जो पैन कार्ड में है सेम वैसा ही। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, जेंडर सेलेक्ट करना है, पैन कार्ड नंबर यहाँ पर एंटर करना है और हमारा एरिया का पिन कोड नंबर एंटर करना है। उसके बाद दोस्तों नीचे पूछ रहे हैं कि क्या आप फुल टाइम वर्क करते हो या पार्ट टाइम वर्क करते हो, तो यहाँ पर हमेशा आपको फुल टाइम वर्क ही सिलेक्ट रखना है। तो पहला यस पर यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपकी मंथली सैलरी एंटर करनी है और नीचे एक ऑप्शन मिलेगा कंफर्म एंड सबमिट, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक कर देना है। जैसे कंफर्म एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सिबिल स्कोर वगैरह चेक करेगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमारा सिबिल को फायर भी करेगा, उसके लिए हमें एक मैसेज भी मिलेगा जिसमें बताया जाएगा कि आपका सिबिल स्कोर अभी चेक हो रहा है तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। अभी थोड़ी देर में हमें पता चल जाएगा कि हम यहाँ पर लिमिट लेने के लिए एलिजिबल है या नहीं। तो यहाँ पर हमारे केस में देख सकते हो दोस्तों, हम यहाँ पर दोनों लोन को ले सकते हैं। यहाँ पर हम दस हज़ार रुपये के पे लेटर लिमिट को भी ले सकते हैं और पाँच लाख रुपए तक की पर्सनल लोन को भी ले सकते हैं। लेकिन ये फाइनल अमाउंट नहीं है, यानी कि हमें इस लोन को अप्लाई करना अभी बाकी है। उसके अलावा दोस्तों नीचे यहाँ पर इस एप्लीकेशन में आप सेविंग अकाउंट भी खोल सकते हो, लेकिन अभी ये हमारे केस में डिसेबल है, हम यहाँ पर सेविंग अकाउंट अभी नहीं खोल सकते। अदरवाइज इस सेविंग अकाउंट में हमें सात परसेंट का इंटरेस्ट भी मिलता है। अब यहाँ पर दोस्तों हम आज पे लेटर लिमिट के बारे में बात करेंगे। तो पहला ऑप्शन है उस पर यहाँ पर एक्टिवेट now लिखा हुआ है, उस पर हमें क्लिक करना है। जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो अब यहाँ पर दोस्तों हमें एक सेल्फी अपलोड करनी होगी। तो सेल्फी के लिए यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन बताया गया है, उसे फॉलो करते हुए यहाँ पर हमें एक सेल्फी देनी होगी। तो अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा continue to take selfie, simple हमें उस पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने फ्रंट कैमरा ओपन हो जाएगा जिसमें हमारे एक सेल्फी क्लिक कर लेनी है और यहाँ पर अपलोड कर देनी है। उसके बाद यहाँ पर हमारा सिम वेरीफाई करेगा, तो उसके लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई माई सिम, उस पर हम क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक से हमारे सिम पर एक मैसेज भेजेगा और हमारा सिम यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें केवाईसी करना होगा। तो केवाईसी में दोस्तों हमें आधार कार्ड की डिटेल देनी होगी। तो आधार कार्ड की डिटेल हम दो तरीके से दे सकते हैं। अगर हम चाहें तो डिजी लॉकर से भी हमारा आधार कार्ड वेरीफाई करवा सकते हैं, अदरवाइज डायरेक्ट हम ओटीपी के थ्रू भी हमारा आधार कार्ड वेरीफाई करवा सकते हैं। तो हम यहाँ पर दोस्तों डायरेक्ट ओटीपी के थ्रू आधार कार्ड वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई इंस्टेंटली, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमें आधार कार्ड का नंबर एंटर करना है और वेरीफाई आधार पर क्लिक कर देना है। जैसे वेरीफाई आधार पर क्लिक करेंगे तो हमारा आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हमें एंटर करना है। जैसे यहाँ पर ओटीपी वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा। अब यहाँ पर दोस्तों थोड़ी देर में हमें बता दिया जाएगा कि हम एक्चुअल में कितनी लिमिट के लिए एलिजिबल है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लाइव प्रूफ देख सकते हो, हम यहाँ पर सिर्फ एक हज़ार रुपये की लिमिट के लिए एलिजिबल है। तो दस हज़ार रुपये के लिमिट में से हम अभी के लिए एक हज़ार रुपया ही यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी अभी यहाँ पर हमें एक्टिवेट करना होगा इस लिमिट को। तो यहाँ पर हम एक्टिवेट नाउ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पर हमारे क्यूआर कोड का ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा क्यूआर कोड अनलॉक हो चुका है। अब यहाँ पर हम कंटिन्यू करेंगे तो अब यहाँ पर दोस्तों हमें पासकोड क्रिएट करना होगा। जब भी हम यहाँ पर ट्रांजेक्शन वगैरह करेंगे तो यही पासकोड का यूज करके हम ट्रांजेक्शन कर पाएंगे। तो हमें यहाँ पर कोई भी चार डिजिट का पासकोड एंटर कर लेना है। उसके बाद दोबारा से वही पासवर्ड एंटर करेंगे तो हमारा पासकोड यहाँ पर सेट हो जाएगा। उसके बाद फिर से हम होम पेज में आ जाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखो, अब यहाँ पर हमारी लिमिट के नीचे स्कैन एंड पे का ऑप्शन इनेबल हो चुका है। अब यहाँ पर हम इस लिमिट को स्कैन एंड पे करके भी यूज कर सकते हैं, अदरवाइज हमारे बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों हम स्कैन एंड पे पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जा रहा है अभी के लिए। यहाँ पर दोस्तों ऊपर बताया गया है कि scan and pay temporarily unavailable for everyone, transfer money to your bank account, यानी कि अभी के लिए हम स्कैन एंड पे का यूज नहीं कर सकते। इन्होंने टेम्पररी कुछ बंद करके रखा है। हम इस लिमिट को डायरेक्ट अपने बैंक अकाउंट में ही ट्रांसफर कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम बैक आते हैं तो अब यहाँ पर दोस्तों हम लिमिट को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर हम पे पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, जिसमें यहाँ पर दोस्तों कुछ ऑफर वगैरह होगी तो दिखाई देगी। यहाँ पर दोस्तों दूसरा ऑप्शन है सेल्फ ट्रांसफर, यानी कि इस लिमिट को हम हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं, या दूसरा है सेंड मनी, हम कोई अदर अकाउंट में इस मनी को ट्रांसफर करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। तो आज हम दोस्तों इस लिमिट को हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना दिखाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हम सेल्फ ट्रांसफर पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने दोस्तों बैंक अकाउंट डिटेल फिल करना का ऑप्शन आएगा, जिसमें हमारा बैंक नेम यहाँ पर सिलेक्ट करना है, अकाउंट नंबर यहाँ पर एंटर करना है, दोबारा से वही अकाउंट नंबर यहाँ पर एंटर करना है, आईएफएससी कोड यहाँ पर एंटर करना है और यहाँ पर हमारा अकाउंट होल्डर नेम एंटर करना है। उसके बाद सिंपली कंफर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे ही कंफर्म करेंगे तो हमारा बैंक डिटेल वेरीफाई होगा। उसके लिए हमारे बैंक अकाउंट में एक रुपया सेंड किया जाएगा। हमारे बैंक अकाउंट में एक रुपया आते ही हमारा बैंक डिटेल यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। दोस्तों ये जो freo Pay की लिमिट है उसे आप 30 दिन के लिए 0% इंटरेस्ट पर यूज कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आप नीचे देखोगे तो यहाँ पर बताया गया है कि आप जितनी भी अमाउंट ट्रांसफर करोगे उस पर 6% कन्वेंस फीस लगेगी। तो यानी कि हम ये छः रुपया ट्रांजेक्शन कर रहे हैं तो उस पर हमें छः रुपया एक्स्ट्रा देना होगा। तो ये बात का आपको ख्याल रखना है। यहाँ पर जीरो इंटरेस्ट पर मिलती है लेकिन कन्वेंस फीस तो लगाई ही जाती है। उसके बाद हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमें अमाउंट एंटर करनी है कि कितनी अमाउंट हमारा बैंक अकाउंट में हम ट्रांसफर करना चाहते हैं। तो देखिए दोस्तों, अभी मुझे ज़्यादा अमाउंट की जरूरत नहीं है, तो यहाँ पर मैं दिखाने के लिए सौ रुपया का ट्रांजैक्शन करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं सौ रुपया एंटर करूँगा और यहाँ पर इस एरो पर क्लिक करूँगा। तो हमसे यहाँ पर दोस्तों पासकोड पूछेगा, जो पासकोड हमने थोड़ी देर पहले ही सेट किया था वो पासकोड यहाँ पर हम एंटर करेंगे तो हमारा ये सौ रुपया का ट्रांजेक्शन पेंडिंग में चला जाएगा। अब यहाँ पर बताया गया है कि विद इन चौबीस घंटे के अंदर ये अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगी। और उसके बाद नीचे यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पर आप जो भी ट्रांजेक्शन कर रहे हो वो आपकी बैंक चालू हो तभी आप करो, तो ही आपके बैंक अकाउंट में ये मनी तुरंत ट्रांसफर होगी। यानी कि सारी बैंकिंग का टाइम होता है सुबह दस बजे से लेके शाम पाँच बजे तक, और बैंक में सैटरडे संडे वीकेंड होता है तो उस टाइम पर अगर आप यहाँ पर मनी ट्रांसफर करोगे तो आपके बैंक अकाउंट में मनी ट्रांसफर नहीं होगी, यानी कि तुरंत ट्रांसफर नहीं होगी। आपकी बैंक जब चालू होगी तभी आपके बैंक अकाउंट में मनी ट्रांसफर होगी, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों 24 घंटे का बताया हुआ है, लेकिन 24 घंटे का टाइम नहीं लगता, सिर्फ 15 से 20 मिनट के अंदर हमारे बैंक अकाउंट में मनी ट्रांसफर हो जाती है। अब यहाँ पर दोस्तों हम गोट इट पर क्लिक करते हैं तो हम इसका होम पेज में आ जाएंगे, जिसमें आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो हमारे एक हज़ार रुपये की लिमिट थी, उसमें से सौ रुपया हमने ट्रांजेक्शन कर लिया है। अब हमारी लिमिट बची है यहाँ पर सिर्फ नौ सौ रुपया। अब यहाँ पर दोस्तों हम ट्रांजैक्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखोगे तो बताया गया है कि आपने सौ रुपया का ट्रांजैक्शन किया है, लेकिन वो अभी पेंडिंग है। यहाँ पर आप इसका स्टेटस देख सकते हो। और उतने में ही दोस्तों यहाँ पर आप देखो मुझे मैसेज आ चुका है जिसमें बताया गया है कि सौ रुपया का ट्रांजैक्शन सक्सेसफुली आपके बैंक अकाउंट में हो चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप ट्रांजैक्शन वगैरह कर सकते हो। अब यहाँ पर दोस्तों इसका बिल पेमेंट करने के लिए यहाँ पर आप लास्ट में नीचे देखोगे तो एक बिल का सेक्शन देखेगा, उस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपका जब भी बिल जनरेट होगा तब वो यहाँ पर शो हो जाएगा। अब आपका बिल हर महीने की पहली तारीख को यहाँ पर जनरेट होगा और उसके बाद पाँच दिन का आपको समय मिलेगा, पाँच तारीख तक आपका उसका रिपेमेंट करना होगा। तो एक से पाँच तारीख के अंदर आप इस बिल का रिपेमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप freo Pay से पे लेटर लिमिट ले सकते हो। अगर आप यहाँ से लोन अप्लाई करना चाहते हो तो मुझे कमेंट में बताना, मैं उसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं और ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।